Welcome dear students, आप सभी का स्वागत है R S sir YouTube channel पर और हम आ चुके हैं अभी लाइव एक नए सेशन के साथ में, PYQs के साथ में। आपको अनुभव करवाना है, फील आपको करवाना है कि देखो कॉन्सेप्ट क्या चीज़ होती है और कॉन्सेप्ट के बेस पे PYQs जो होते हैं वो किस तरीके से सोल्व होते हैं और कितने PYQs exam में आए हुए हैं उसकी हम बात करने वाले हैं इस क्लास में। तो मैं चाहूँगा प्रत्येक मेरा सोल्जर पूरे जोश के साथ में लाइव आ जाएँ और फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का बेहतरीन ये सेशन जो आप लोगों के लिए है, जिसमें हम PYQ solve करवाने वाले हैं। ठीक है, चलो जी आ जाओ बेटा फटाफट से। बेटा maths का जो कॉन्सेप्ट होता है वो होता है नाइन ए एम पर। कुछ चेंजेस होगा थोड़े से टाइम के बाद में, कुछ चेंजेस इसके अंदर ज़रूर होगा, लेकिन अभी हाल फिलहाल में जो हमारी क्लासेस रनिंग के अंदर है वो ये है। Maths का कॉन्सेप्ट सुबह नौ बजे, maths का प्रैक्टिस वन पी एम पर होता है और maths का practice session for N D A N A के लिए वो होता है आपका फाइव पी एम पे। तो ये तीन क्लासें अभी आपकी रनिंग में हैं, जिसके अंदर ये वाली क्लास स्पेशली NDA के बच्चे हैं, किसी airforce नेवी के बच्चे को कॉन्सेप्ट क्लियर करने हो वो बच्चा इस क्लास को देख सकता है। ठीक है, टीम स्पेस R S sir हमारा Telegram चैनल है और इस Telegram चैनल को प्रत्येक बच्चा ज्वाइन कर लेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको क्लासेस के रिगार्डिंग कोई भी लिंक, कोई भी अपडेट इन्फॉर्मेशन जो भी आपको देनी हो वो यहाँ पर मिलती है। My rising India application Play Store पर अवेलेबल है। आप ऐसा आइकन दिखेगा, प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड करिए और डाउनलोड करने के बाद में आप इसको जब रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपको हमारी जो क्लासेज है, एक जय हिंद बैच है, एक Arjun Batch है। जय हिंद बैच की जो क्लासें हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट है और एक Arjun Batch है जो अभी ये वाला बैच रनिंग में है, जो क्लास आप ये देख पा रहे हो वो फोर नाइन्टी नाइन का एक सब्सक्रिप्शन है छोटा सा, उस पर उसके लिए आपको नोट्स पूरे अवेलेबल हो जाएंगे, मतलब क्लास नोट्स पूरे अवेलेबल है, नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, पूरा का पूरा नोट्स अवेलेबल है। दूसरा आपको प्रैक्टिस सेशन वहाँ पर मिल जाएगा। तीसरा ऑल इंडिया Live Test वहाँ पर आपको अवेलेबल होंगे। ठीक है, Mock Test वगैरह सब कुछ वहाँ पर आएंगे। अगर आपको एप्लीकेशन के रिगार्डिंग कोई दिक्कत आती है इस नंबर पे कॉल करें, और अगर आपको फैकल्टी के रिगार्डिंग बात करनी है, maths के डाउट के रिगार्डिंग अगर आपको बात करनी है तो ग्यारह से लेकर बारह बजे के टाइम पर आप कॉल कर सकते हैं। इस टाइम पर आप maths का डाउट क्लियर कर सकते हैं। ठीक है जी, ये फैकल्टी के रिगार्डिंग नंबर है। ठीक है, चलो जी, जो भी मेरा शेर आ चुका है क्लास में, मैं चाहूँगा एक बार, एक बार पूरे जोश के साथ में एक बार I love my parents, अपने पेरेंट्स को सैल्यूटेशन करना है। और पेरेंट्स को सैल्यूटेशन केवल I love my parents के नाम से ही नहीं होगा, आपको वो याद करने पड़ेंगे, वो पहले वाले दिन याद करने पड़ेंगे जब हमारे माँ बाप ने हमारे लिए क्या क्या कुछ कुछ किया है, है ना। जो भी हमारे लिए किया है एक बार आंखें बंद करके याद करोगे, सच्ची नज़रों से देखने की कोशिश करोगे तो सब कुछ आपको नज़र आएगा। और फिर देखना आप में अंदर सेल्फ मोटिवेशन की जो आग लगती है ना, वो आग कभी नहीं बुझाई जा सकती, वो तभी बुझेगी जब आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है मेरे शेरों, चलो जी।
स्टार्ट कर दूं? चलो स्टार्ट करते हैं ना, स्टार्ट करते हैं। ये NDA 2019 का एक सवाल था। मैंने हालांकि कुछ क्वेश्चन आपको करवाए हैं, पहले भी करवाए हैं। हाँ देखिएगा, A and B are two events, बेटा इंग्लिश में लिखा हुआ है, मैं आपको हिंदी के अंदर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, ध्यान से देखिएगा। A and B are two events such that A bar and B bar and mutually exclusive, मतलब परस्पर अपवर्जी घटनाएं हैं। ए बार और बी बार परस्पर अपवर्जी घटनाएं हैं। इसका मतलब क्या है, जो भी परस्पर अपवर्जी घटना होती है सर, उनके यूनियन की जो Probability होती है वो उनके अलग अलग प्लस के बराबर होती है। पी ए बार प्लस का पी बी बार, ध्यान रख लेना। जो आपको दे रखा है A bar and B bar exclusive event है, तो ऐसे केस में A bar union B bar बराबर होगा P A plus P B bar, है ना। पी ए आपको दे रखा है, पी बी आपको दे रखा है, then the value of P A upon B. A upon B का मतलब क्या है, ए अपॉन बी जब भी आपको कैलकुलेट करना होगा तो आप क्या लिखोगे कि sir P A intersection B upon P B लिखोगे। अरे क्लियर है बात? पी ए अपॉन बी का मतलब है P A intersection B upon P B. इसका मतलब कहीं ना कहीं ये अपने को वैल्यू किसकी देगा, इंटरसेक्शन की वैल्यू देगा। और इंटरसेक्शन की वैल्यू निकालने के लिए सुनिए मेरी बात, A bar union B bar को अगर हम लिखना चाहें तो वो होगा ए इंटरसेक्शन बी का होल बार होगा, सही है क्या? और ए यूनियन बी का A bar union B bar को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, A bar intersection B bar, और इसको क्या लिखा जा सकता है, one minus P A intersection B लिखा जा सकता है। क्लियर है क्या? इसको लिखा जा सकता है पूरे को one minus A intersection B. ये इसके बराबर मैंने ये लिखा, इसके बराबर ये होता है, और इसके बराबर ये दे रखा था, इसका मतलब ये दोनों बराबर होंगे। इसका मतलब सर पी ए बार और प्लस पी बी बार है। यहां से आप इंटरसेक्शन कैलकुलेट करिए। अच्छा, इसको जब आप इधर ट्रांसफर करेंगे तो ये होगा प्लस का पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर, इसको इधर ट्रांसफर करोगे वन माइनस पी ए बार और माइनस का बी बार होगा। वन माइनस पी ए बार क्या होता है, पी ए होता है, मतलब ए के नहीं होने की Probability को वापस एक में से माइनस कर दोगे, एक के होने की Probability आ जाएगी, मतलब जीरो पॉइंट पाँच minus P B bar. P B bar क्या होगा, एक में से माइनस कर दो इस Probability को, जीरो पॉइंट चार आएगा, जीरो पॉइंट पाँच माइनस जीरो पॉइंट चार करोगे तो जीरो पॉइंट एक जीरो ये आएगा सर आपके पास इंटरसेक्शन की Probability। इंटरसेक्शन की Probability जीरो पॉइंट एक जीरो है, आपको पी ए अपॉन बी निकालना है तो इंटरसेक्शन की Probability जीरो पॉइंट एक जीरो है और पी बी कितना है, पी बी है सर जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। इसका मतलब सर Probability जो है आपके पास वो आएगी वन बाई सिक्स। इसका मतलब सर दो हज़ार उन्नीस का ये सवाल क्या हो जाएगा, वन बाई सिक्स आ जाएगा बेटा। क्लियर हुआ? क्लियर क्लियर क्लियर, आ गई बात समझ में? चलो जी, इसका बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। थोड़ी सी कैलकुलेशन है लेकिन अपने को समझना पड़ेगा। आगे चलिए सर, NDA 2016 का सवाल आपको दे रखा है, थ्री डाइसेस, तीन पासे जो हैं आपको एक साथ उछाले जाते हैं। What is the probability that the sum of the three faces at least five.
सवाल बहुत जबरदस्त है। पहले हमने दो दो पासों का करवाया, अब ये सवाल जो है वो है सर आपके पास तीन पासों का। अगर सर तीन पासों को एक साथ उछाला जाता है, तीनों पासों को एक साथ अगर उछाला जाता है तो अंकों का योग कम से कम पांच आने की Probability आपको बतानी है। अंकों का योग कम से कम पांच आए, इसकी Probability बताओ। कितना बढ़िया सवाल है बेटा। अगर मैं तीन डाइस को एक साथ टॉस करूं, one two three four five six, one two three four five six और one two three four five six, बेटा मिनिमम डिजिट की अगर मैं बात करूं, इन पर अंकों का योग कम से कम, कम से कम तो योग होगा सर तीन, और ज्यादा से ज्यादा कितना होगा कि सर अट्ठारह होगा। कम से कम योग तो होगा तीन और ज्यादा से ज्यादा कितना होगा अट्ठारह। आपको क्या पूछा है, कम से कम पांच बताओ। कम से कम पांच का मतलब क्या है पता है? कम से कम पांच का मतलब पांच भी हो सकता है, छह भी हो सकता है, सात भी हो सकता है, आठ भी हो सकता है, नौ भी हो सकता है, दस भी हो सकता है। इतना सब थोड़ी कैलकुलेट करेंगे हम, एक में से माइनस करेंगे। एक में से माइनस करेंगे किसको? एक में से माइनस करेंगे जब अंकों का योग आपके पास कितना आ जाए, तीन आ जाए, और या फिर अंकों का योग आपके पास चार आ जाए, इसको हम माइनस करने वाले हैं। तो आप मुझे ये बताओ अंकों का योग तीन होने का चांस कितना है कि गुरुजी पहले पासे पे एक, दूसरे पे एक, तीसरे पे एक, एक ही चांस ऐसा है जब अंकों का योग कितना आ जाए, एक आप तीन आ जाए। तो एक चांस टोटल कितने, छह इंटू छह इंटू छह मतलब दो सौ सोलह। अंकों का योग तीन आने के चांस है कितने, एक, और Probability एक बटा दो सौ सोलह। अच्छा अंकों का योग चार आने के कितने चांस है? चार आने का चांस देखना बेटा, पहले पासे पे दो आ जाए, दूसरे पे एक आ जाए, तीसरे पे तीन आ जाए, एक आ जाए। फिर आपके पास पहले पे एक आ जाए, दूसरे पे दो आ जाए, तीसरे पे एक आ जाए, पहले पे एक, दूसरे पे एक, दूसरे पे, तीसरे पे तीन। इसका मतलब आप देखो कि सर इसके जो चांस है वो टोटल है तीन चांस, और वैसे तीनों पासों को उछालते हैं तो टोटल चांस है आपके पास दो सौ सोलह। एक माइनस चार बटा दो सौ सोलह, चार को इससे कैंसिल करोगे तो ये आ जाएगा चार पंजे बीस, चार चौक सोलह। जब सोल्व करोगे एक माइनस एक बटा चौवन, तो इसका मतलब तिरपन बटे चौवन आपका राइट आंसर बी ऑप्शन आएगा। क्लियर हुआ? अरे समझ में आया क्या है? <laughs> क्वेश्चन क्या था वो समझो। तीन प्लस चार, बेटा समझो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये था कि तीन पासों को एक साथ उछाला गया है, तीन पासों को एक साथ उछाला गया है, अंकों का योग कम से कम पांच आ जाए इसकी Probability निकालो। तो अंकों का योग तीन को उछालेंगे तो कम से कम तो आता है तीन, भाई एक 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 आता है तो वह तीन आता है, ज्यादा कितना आएगा छह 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 अट्ठारह। तो पूछ रहा क्या है, कम से कम पांच, कम से कम पांच का मतलब पांच भी, छह भी, सात भी, आठ भी, नौ भी, दस भी, ग्यारह, अट्ठारह तक। इतना कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, उल्टा करेंगे। पांच से कम कौन से हुए कि सर तीन हुआ और चार हुआ, तो इन दोनों को जोड़कर एक में से माइनस कर दो, ज्यादा वाले आ जाएंगे। तो तीन अंकों का योग तीन आने का एक चांस है, अंकों का योग चार आने के तीन चांस है, इसकी Probability कैलकुलेट करके एक में से माइनस कर देंगे तो Probability आ जाएगी। ठीक है क्या?
आगे चलो, आगे चलो, आगे चलो। अगला क्वेश्चन, क्या बेहतरीन सवाल है। A B C and are three events, then what is the probability that at least two of these events अगर टुगेदर। दो एक साथ होने की Probability आपको निकालनी है, ध्यान से देना। एटलीस्ट टू, कम से कम दो घटनाओं के घटित होने की प्रायिकता आपको निकालनी है, कम से कम दो। तो कम से कम दो का मतलब कितना है भाई? कम से कम दो का मतलब है दो भी हो सकती है और तीन भी हो सकती है। कम से कम दो, एटलीस्ट टू का मतलब क्या है कि सर दो भी हो सकती है और तीन भी हो सकती है। वेन डायग्राम से इसको समझने की कोशिश करें, जैसे मेरे पास अगर दो ही इवेंट होती, मेरे पास अगर दो ही इवेंट होती तो ये है आपके पास केवल एक के होने का, एक के होने का चांस ये है, और अगर मैं बनाऊं कि दो का होने का जो चांस है वो ये है, ठीक है, ये दो के इवेंट। अगर मैं बनाऊं कि सर मेरे पास अगर तीन इवेंट एक साथ होती है तो ध्यान से समझना, दो के होने की Probability, दो दो के होने की Probability क्या है। देखो ये जो पार्ट है आपके पास, मैं अलग अलग कलर से नोट कर देता हूं। ये वाला जो पार्ट है वो तो है ओनली वन का, ब्लैक ब्लैक वाला जो पार्ट है वो है सर ओनली वन का, ब्लैक वाला पार्ट है ओनली वन इवेंट, जहां पर अकेली अकेली केवल एक ही इवेंट होती है, ठीक है। अच्छा सर, अच्छा मैं बनाऊं कि अकेली अकेली दो इवेंट यहां पर होती है, यहां पर होती है और यहां पर होती है। यहां पर होगा sir only two event, only two event. अच्छा सर तीनों एक साथ भी होती है क्या? तीनों एक साथ होगी सर इधर, यहां पर होती है तीनों एक साथ, तीन इवेंट एक साथ होती है। तो आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है मिनिमम टू, कम से कम दो। कम से कम दो का मतलब दो भी हो सकती है और तीन भी हो सकती है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सर आपको जो Probability निकालनी है वो Probability इस वाले पार्ट की निकालनी है। आपको जो Probability निकालनी है वो एक तो इस वाले पार्ट की, फिर इस वाले पार्ट की, फिर इस वाले पार्ट की, और एक आपको निकालनी है तीनों के कॉमन की। आपको इतने पार्ट की Probability निकालनी है, ठीक है। अब देखना बेटा सवाल ही किस तरीके से हुआ। अगर मैं कहूं बेटा कि मुझे ये बताओ भाई, ये वाला जो पार्ट है, एक बार डायग्राम में समझने की कोशिश करना। अगर मैं कहूं कि सर ये जो तीनों के अंदर है ना, तीनों के अंदर ये वाला बीच वाला जो पार्ट है, इसका नाम है sir P A intersection B intersection C. ये तीनों का कॉमन है तो इसको नाम दे देते हैं हम P A intersection B intersection C. अच्छा मैं अगर कहूं आपको कि आप मुझे इस पार्ट की बताओ, इस वाले पार्ट की Probability बताओ, तो आप क्या कहोगे कि गुरुजी ये तो ए का और बी का कॉमन था, ए और बी का कॉमन है, अगर हमारे को इस वाले पार्ट की चाहिए तो आप ए और बी में से इसको माइनस कर दो। इसका मतलब only A and B, only A and B की Probability अगर हमारे को निकालनी है तो ए और बी के इंटरसेक्शन में से तीनों का कॉमन माइनस कर देंगे। ए और बी का इंटरसेक्शन में से तीनों का कॉमन हम माइनस कर देंगे, A intersection B intersection C.
ये हुआ sir only A and B, मतलब दो। अगर मैं कहूं मुझे इस पार्ट की निकालनी है तो आप क्या कहोगे कि इस पूरे में से आप तीनों का माइनस कर दो, only A and C. Only A and C का मतलब होगा कि sir A intersection C minus P A intersection B intersection C. अगर मैं कहूं इस पार्ट की बताओ तो आप क्या कहोगे कि सर ये जो पूरा गोला है ना बी और सी वाला, बी और सी का जो कॉमन है उसमें से इंटरसेक्शन माइनस कर दो। इसका मतलब बी इंटरसेक्शन सी में से आप तीनों का माइनस कर दो, A intersection B intersection C. तो सर ये तो आया ओनली दो इवेंट का, और तीनों का, तीनों का आपके पास ये वाला है, क्या है कि सर वो है आपके पास plus A intersection B intersection C. तो जब आप तीनों को जोड़ोगे तो आपको देखो एक जो माइनस वाला है वो इससे कट जाएगा, इसका मतलब आपका जो ऑप्शन आएगा वो आएगा सी ऑप्शन। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आएगा, C option correct answer. Total तीन जुड़ रहे थे, ये तीन माइनस हो रहे थे, अपने को निकालना था मिनिमम टू का। तो सर ये तो है आपके पास ओनली टू इवेंट का, ये है सर आपके पास थ्री इवेंट का, है ना, एक साथ होने का। तो सर इसमें से अगर हम इसको जोड़ते हैं तो दो कटेंगे, दो बचेगा। क्लियर हो गया? क्लियर, सी ऑप्शन। बहुत बेहतरीन सवाल है। आगे चलिए सर, <clears throat> आगे चलो। ए बार यूनियन बी की Probability आपको निकालनी है, ध्यान से देखना, समझना क्या चीज है, क्या बला है ए बार यूनियन बी। और ये वैसे तो है काम सर सेट्स का, अगर जिस बच्चे को सेट्स समझ में आ जाते हैं वो आराम से इसको कर लेता है, ठीक है जी। चलो पहले मुझे ये बता दो ए इंटरसेक्शन बी की Probability बिल्कुल सही है क्या? ए इंटरसेक्शन बी की Probability सही है क्या? देखो यहाँ पर P A upon B, third को चेक कर रहा हूं मैं, आप देखो जरा ए अपॉन बी बराबर फॉर्मूला क्या होता है कि सर ये होता है P A intersection B upon P B होता है, ठीक है। और सर जब आप इसको इधर मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास Probability आ जाएगी इंटरसेक्शन की, इंटरसेक्शन बराबर P B into P A upon B. बोलो सही है क्या? कि हाँ सर सही है। इसका मतलब सर ये जो पहला पार्ट है वो तो आपके पास क्या हुआ, सही हुआ। क्लियर हो गया पहला, ये जो तीसरा है वो तो आपका सही है। अच्छा इसकी बात करूं मैं बी की, तो बी बताओ A intersection B bar, A intersection B bar का मतलब है ओनली ए, ओनली ए की Probability. A intersection B bar का मतलब है सर ओनली ए, और ओनली ए का मतलब होगा ए का जो पूरा गोला है इसमें से आप कॉमन माइनस करो, ए का गोला है सर पी ए माइनस आप इसमें से ए इंटरसेक्शन बी माइनस कर दो, क्या सही है क्या? अरे भाई ए इंटरसेक्शन बी बार है, ए इंटरसेक्शन बी बार तो ओनली ए होता है और आप इसको बी में से माइनस कर रहे हो, सरासर झूठ बोल रहे हैं सर, झूठ बोल रहे हैं। इसका मतलब जिसमें भी दो लिखा हुआ है वो तो गलत है। देखो एक और दो गलत है, दो और तीन गलत है, दो तो गलत है ना, दो गलत है। अगर यहां पर ए आ जाता तो ये सही हो जाता। ए इंटरसेक्शन बी बार का मतलब ओनली ए होता है, तो P A minus P A intersection B bar होता है, ठीक है। अब रही बात आपके पास इनमें से देखने की, अच्छा ये मुझे बताओ एक दो तीन गलत है ना, तो एक ही तो सही हुआ, एक ऑप्शन ही तो मैच हो रहा है। <laughs> अरे गुरुजी जुगाड़ लगा दिया आपने। बेटा मैंने देखो आ, और ये सही अप्रोच है, जब भी आप किसी का भी बढ़िया एग्जाम का पेपर सोल्व करो तो कुछ ऑप्शन को काटने की कोशिश करो, ठीक है ना, कुछ ऑप्शन को काटने की कोशिश करो, अपने आप आंसर आएगा। देखो हमने पहले ये दूसरा जो था गलत था, उसको हमने हटा दिया। यहाँ पे एक और दो, तो इसका मतलब दो तो आ ही नहीं सकता, गलत है। दो यहाँ पे भी गलत है, दो यहाँ पे भी गलत है, तो एक और तीन बचा, यही सही, ठीक है, क्लियर हुआ। चलो सर आगे चलिए। The probabilities that a student will solve a question A and B 0.4, 0.5 respect, respectively, uh, what is the probability that he solve at least one of the two questions? अरे बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मैंने आपको ये करवाया था ना, हाँ हालांकि ऐसा क्वेश्चन करवा चुका हूं मैं। सुनो कि एक विद्यार्थी के द्वारा एक दो सवाल है, एक सवाल है ए जिसको सोल्व करने की Probability है 0.4, दूसरा सवाल है बी जिसको सोल्व करने की Probability है 0.5। आपको दे रखा है what is the probability that he solve at least one of the two questions, कि कम से कम वो कितने क्वेश्चन सोल्व करता है, कम से कम एक क्वेश्चन को सोल्व करता है, इसकी Probability बताओ। तो बेटा देखो पहली सवाल के बारे में, पहला सवाल या तो सोल्व करेगा या फिर नहीं करेगा, दूसरा सवाल या तो सोल्व करेगा या नहीं करेगा। अगर आप इन सबको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो आता है ए बी, एक आता है ए ए बी बार, एक आता है ए बार बी और एक आता है ए बार बी बार। इसका मतलब क्या समझा आपने? इसका मतलब क्या है कि देखो ए बी का मतलब दोनों क्वेश्चन सोल्व होता है, यहाँ पर ए हो जाता है बी सोल्व नहीं होता है, यहाँ पर ए सोल्व नहीं होता है बी हो जाता है। इन तीनों की Probability आपको निकालनी है और आपको पूछा क्या है, at least one of the two question, कम से कम एक सही करें। तो आप उल्टा करो ना इसका कि सर अगर वो दोनों ही सोल्व नहीं करता है, दोनों ही सोल्व नहीं करता है, उसको आप एक में से माइनस कर दो तो इन तीनों के सोल्व होने की Probability आ जाएगी। वन माइनस अगर वो पहले को सोल्व नहीं करता है, पहले को सोल्व नहीं करता है, इसकी Probability 0.6, दूसरे को सोल्व नहीं करता है इसकी Probability 0.5, एक माइनस जीरो पॉइंट तीस तो कितना आ जाएगा 0.70 आपके पास राइट आंसर, 0.7 बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। बोलो क्लियर, समझ में आ गया? कितना सीधा सवाल था 2018 का। आगे चलिए, two fair dice are rolled, मतलब दो पासे, दो पासे एक साथ उछाले जाते हैं। What is the probability of getting a sum of seven, अंकों का योग सात आने की प्रायिकता बताओ कितनी होगी। दो पासों को एक साथ उछाला जाता है, अंकों का योग सात आने की प्रायिकता बताओ। NDA 2018 का सवाल है, NDA 2018 का सवाल, जवाब आपको देना है, जवाब दीजिए फटाफट। अंकों का योग, अंकों का योग कितना लाना है, लगाओ जवाब, लगाओ फटाफट। अंकों का योग सात आने की प्रायिकता आपको बतानी है। सर अंकों का योग सात, अरे भाई कितने चांस होते हैं छह, और टोटल चांस होते हैं छत्तीस, वन बाई सिक्स आपके पास इसकी Probability आ जाएगी। बहुत सीधा सा।
ठीक, आगे चलिए सर। एक coin is tossed three time, एक सिक्के को तीन बार उछाला गया है। Then what is the probability that getting head and tail alternately. ये सवाल तो मैं करवा चुका हूं। एकांतर क्रम में चित या पट आने की प्रायिकता आपको बतानी है। एक सिक्के को तीन बार उछाला जाता है, एकांतर क्रम में चित या पट आए उसकी प्रायिकता आपको बतानी है कितनी होगी। कि सर अगर एक सिक्के को तीन बार उछालेंगे, head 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 tail head tail head tail head head, ठीक है, tail tail head tail head tail और हेड टेल टेल और टेल टेल टेल, ठीक है जी। ये वाली बात आपको समझ में आई होगी कि टोटल आठ इवेंट होगी जब तीन कॉइन को हम एक साथ टॉस करेंगे। लेकिन इसमें आपको ये पूछा है कि अल्टरनेट आता हो, अल्टरनेट एक के बाद एक आता हो। यहाँ तीनों साथ आ गए, यहाँ पे दो साथ आ गए, यहाँ पे अल्टरनेट आ गया तो एक चांस तो सर ये होगा, यहाँ पे दो हेड साथ में आ गए, यहाँ दो टेल साथ में आ गए, एक चांस ये होगा, यहाँ पे दो टेल साथ में आ गए, यहाँ पे तीन टेल, तो इसका मतलब दो चांस हुए जहाँ पे अल्टरनेट आता है, टोटल आठ चांस है, तो Probability होगी वन बाई फोर। इसका मतलब सर बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। क्लियर हो गया। आगे चलो सर, क्या बात है। A box has ten chits numbered zero one two three four five nine तक। फर्स्ट ऑन चिट, सुनना बेटा सवाल को सुनना कि एक बक्से के अंदर जीरो से लेकर नौ तक एक चिट लिखी हुई है। From the remaining a second chit, तो बेटा क्या है देखो ध्यान से समझना, एक बॉक्स है, एक बॉक्स के अंदर जीरो से लेकर नौ तक, जीरो से लेकर नौ तक लिखे हुए चिट है और उन चिट में से एक चिट निकाली जाती है और उस चिट को वापस नहीं मिलाया जाता है, केप्ट असाइड उसको रख दिया जाता है। From the remaining a second chit is drawn, जो बचे हुए हैं उनमें से दूसरा चिट निकाला जाता है। What is the probability that the second chit drawn is nine, उसकी Probability आपको बतानी है। सुनना बेटा फिर सवाल को कि एक बक्से में जीरो से लेकर नौ नंबर तक लिखे हुए चिट पड़े हुए हैं, एक नंबर लिखा जाता है, एक चिट निकाली जाती है, साइड में रखा जाता है और दूसरी फिर से चिट निकाली जाती है, उस पर नौ नंबर लिखा हुआ है, उसकी Probability आप बताइए कितना, कितना, कैसा क्वेश्चन, कैसा क्वेश्चन है, समझना बेटा कैसा क्वेश्चन है। आप मुझे बताओ इसमें से मुझे दो नंबर चूज करने हैं विदाउट रिप्लेसमेंट, तो पहले टोटल तरीकों की संख्या कितनी होगी कि सर टोटल तरीकों की संख्या, पहला चिट अगर मैं इसमें से ढूंढूंगा तो टोटल मेरे पास जीरो से लेकर नौ तक दस डिजिट है, तो इसका मतलब पहली चिट को सेलेक्ट करने के तरीकों की संख्या कितनी हुई दस। अच्छा दूसरी चिट अगर मैं निकालूंगा तो उसके तरीकों की संख्या कितनी है सर नौ। आई क्या बात समझ में?
अरे विदाउट रिप्लेसमेंट है। पहली चिट हमने निकाली 10 तरीकों से, दूसरी चिट हमने निकाली वो कितने तरीकों से, 9 तरीकों से। तो दो चिट निकालने के टोटल तरीके कितने हुए सर? टोटल तरीके कितने हुए आपके पास? 90 तरीके हुए। दो चिट निकालने के तरीके 90, टोटल तरीके। अच्छा जी, फेवरेबल आउटकम की अगर मैं बात करूं, देखो मुझे पहली इवेंट से तो मतलब नहीं है, मुझे दूसरे नंबर पर 9 लाना है। दूसरे नंबर पर 9 कितने तरीकों से आ सकता है? 9 सर एक ही डिजिट पे लिखा हुआ है, तो इसका मतलब आपके पास एक 9 एक ही डिजिट पे एक ही पे लिखा हुआ है और टोटल है सर आपके पास 90, इसका मतलब वन बाई नाइन्टी आपका राइट आंसर, वन बाई नाइन्टी आपका राइट आंसर सी ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर हुआ? सी ऑप्शन आएगा, बी नहीं आएगा बेटा, बी नहीं आएगा। हाँ हाँ बी नहीं आएगा। फिर से सुनिए कि सर विदाउट रिप्लेसमेंट के दो डिजिट निकालने के टोटल, टोटल तरीके कितने हो गए हैं? दो डिजिट निकालने के टोटल तरीके हो गए सर 90, विदाउट रिप्लेसमेंट है पी एंड सी से, है ना। और सर उसमें से 9 हमारे को निकालना है तो 9 तो एक ही बार लिखा हुआ है, चाहे आप दो बार करो, चाहे तीन बार करो, चाहे चार बार निकालो, 9 तो एक ही बार लिखा हुआ है, तो 1 फेवरेबल आउटकम 1 है, टोटल तरीके 90 है। क्लियर? आगे चलिए। One bag contain 3 white ball and 2 black ball. पहला जो बैग है सर उसके अंदर 3 वाइट है, 2 ब्लैक बॉल है। Another bag contain 5 white and 3 black balls. If a bag is chosen at random and a ball is drawn from it, what is the chance that is a white? बताओ, दो चांस देता हूं आपको कि ये टोटल Probability का है, ये टोटल Probability का है या फिर बेज थ्योरम का है। बताओ फटाफट, बताओ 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 फटाफट। ये टोटल Probability का क्वेश्चन है या फिर बेज थ्योरम का क्वेश्चन है, दोनों के अंदर से। और क्वेश्चन क्या है फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं कि पहला जो बैग है, पहला जो बैग है उसके अंदर व्हाइट कलर की बॉल है 3 और ब्लैक कलर की जो बॉल है वो है 2। और दूसरा जो बैग है उस दूसरे बैग के अंदर व्हाइट कलर की जो बॉल है वो है सर 5 और ब्लैक कलर की जो बॉल है वो है आपके पास 3। और दोनों में से पहले तो एक बैग चूज किया जाता है और उन दोनों बैगों में से केवल व्हाइट बॉल की Probability आपको पूछी है, तो क्या आप बता ही सकते हैं व्हाइट बॉल की Probability किसका है? टोटल Probability का। कुछ बच्चे बोल रहे थे गुरुजी नहीं आता, देख लो भाई NDA 2018 टोटल Probability का क्वेश्चन है और इसमें व्हाइट बॉल की Probability होगी तो फॉर्मूला क्या लगेगा? पी ई वन और into P A upon E one और plus P E two dot P A upon E two, ये वाला फॉर्मूला इसके अंदर काम कर जाएगा। पी ई वन का मतलब समझ में आया? पी ई वन का मतलब क्या है? फर्स्ट बैग होना। पी ई वन का मतलब फर्स्ट बैग होना, उसकी Probability वन बाई टू। और ए अपॉन ई वन का मतलब क्या है? ए अपॉन ई वन का मतलब फर्स्ट बैग में व्हाइट बॉल की Probability.
फर्स्ट बैग में व्हाइट बॉल की Probability, फर्स्ट बैग ये रहा, इसमें व्हाइट बॉल कितनी है तीन, और टोटल बॉल कितनी है, टोटल बॉल है सर पाँच, इसका मतलब तीन बटे पाँच प्लस पी ई टू का मतलब क्या है, सेकंड बैग होना, सेकंड बैग की one by two, A upon E two का मतलब सेकंड बैग में व्हाइट बॉल होना, और व्हाइट बॉल कितनी है पाँच, और टोटल कितनी है सर आठ। ठीक है, तो इसका मतलब आ जाएगा सर ये तो आएगा तीन बटे दस प्लस आपके पास पाँच बटे सोलह, जब आप एलसीएम लोगे तो कितना आ जाएगा एट्टी, आठ तिया चौबीस, सोलह पंजे अस्सी, पच्चीस, तो इसका मतलब दोनों को जोड़ोगे उनचास बटे उनचास बटे अस्सी, B option right answer. Total probability theorem का सवाल आया, आज ही तो पढ़ाया था टोटल Probability थ्योरम, क्लियर हो गया। चलो सर आगे चलते हैं। <laughs> क्या बेहतरीन सवाल है, देखो NDA 2018 का सवाल, NDA 2018 का पहले जो आता है ना इनमें से, इस रामायण में से ऐसा नहीं, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि ये आ रहा है ये नहीं आ रहा, आप पहले जो आता है उसको पिकअप करो, फिर ऑप्शन देखते हैं। ए यूनियन बी बराबर, इसको देखो, ए यूनियन बी बराबर P A plus P B, ये कब होता है, एक्सक्लूसिव इवेंट के केस में होता है, परस्पर अपवर्जी घटनाओं के केस में होता है। A and B are exclusive, बिल्कुल सही बोल रहा है यार, एक्सक्लूसिव इवेंट के केस में यूनियन की Probability अलग अलग प्लस के बराबर होती है हंड्रेड परसेंट, इसका मतलब ये स्टेटमेंट सही है। अच्छा ये तीसरा स्टेटमेंट सही है, ये बोल रहा है एक ही ओनली गलत है ना। अच्छा ये बोल रहा है एक एंड दो ओनली, अच्छा इसका मतलब इसने भी तीन नहीं दिया, इसका मतलब वो दो ऑप्शन तो देखो कैंसिल आउट हो गए। अब रही बात इनके अंदर, अब इनमें देखो कैसे चेक करते हैं आप, ये देखो ए एलोन और बी अकर्स, या फिर आप ये देख लो, ये देख लो ए तो होता है लेकिन बी नहीं होता है, ए तो होता है लेकिन बी नहीं होता है का वेन डायग्राम ये बनता है सर, जो ए तो होता है और बी नहीं होता है, ये तो दे रखा है A occurs but not B, A तो होगा बट बी नहीं होगा, ये ए है ये बी है, तो इसकी Probability कैसे निकालूं मैं कि सर इसकी Probability के लिए ए में से आप माइनस कर दो इसके इंटरसेक्शन को, इसका मतलब P A minus P A intersection B. अच्छा जी, अच्छा इसने दूसरी रामायण दे दी, ये दे रखा है कि सर बी सबसेट है ए का, अच्छा सर बी अगर ए का सबसेट है तो इंटरसेक्शन छोटे सेट के बराबर आता है, और छोटा कौन सा है इसमें से बी, इसका मतलब ए इंटरसेक्शन बी बराबर क्या होगा जी, पी बी होगा। अरे सर बात सही है, P A minus P B सही बोल रहा है, इसका मतलब सर पहला भी सही है, पहला भी सही है। इसने देखो एक नहीं दिया है, इसका मतलब सस्पेंस खत्म हो चुका है आपका, सस्पेंस खत्म, सारे पत्ते खुल गए हैं। आंसर आएगा आपका बी ऑप्शन, आंसर बोलो बी ऑप्शन। अच्छा अगर किसी को और जानने की इच्छा है कि सर बी बी बताओ तो वो भी देखो, ए एलोन और बी अलोन, अगर ए होता है ए अलोन और बी अलोन, है ना जी, ए अलोन और बी अलोन का वेन डायग्राम देखो क्या बनेगा, A alone and B alone, A alone, A अकेला और बी अकेला, इसकी Probability इन दोनों की Probability वो क्या होती है मैं लिखा चुका हूं आपको कि ए अलोन, ए अकेला, इसकी Probability ए अकेला होता है तब आएगा sir P A minus P A intersection B आएगा, ए अकेला होता है तो इसकी, और बी अकेला होता है तो क्या आ जाएगा पी बी माइनस का पी ए इंटरसेक्शन बी। आपको दोनों का यूनियन करना है, प्लस कर लो, P A plus P B minus two P A intersection B आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे दो नहीं दिया, इसका मतलब गलत है। सस्पेंस खत्म, कहानी खत्म, सारे पत्ते खुल गए हैं, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर आएगा। बोलो क्लियर? हाँ, माइनस का दो होगा। बहुत बढ़िया बेटा, याद रखना कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट याद रखना। अगला सवाल, if two dices are thrown at least one of them, बेटा सुनना ध्यान से सुनना कि दो पासे उछाले जाते हैं, at least one of the dice shows five, कम से कम एक पासा अगर पांच बताता है, एक पासे पर पांच प्रकट होता है, तो अंकों का योग दस और उससे ज्यादा होने की प्रायिकता ज्ञात करो। सुनना बेटा सवाल को कि दो पासे सर एक साथ उछाले जाते हैं, दो पासे एक साथ उछाले जाते हैं, यदि कम से कम एक पासे पर पांच प्रकट होता है तो दोनों पासों पर प्रकट अंकों का योग दस या उससे ज्यादा होने की Probability बताओ। ये बेटा आपका एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, आप इसको भूल गए। अच्छा मुझे बताओ कि इसके अंदर कौन से टाइप की Probability, एक बच्चा लिख रहा है विशाल भंडारी, कंडीशनल Probability, वाह मेरे शेर, बहुत बढ़िया भाई साहब। एक बच्चे ने लिखा है कंडीशनल Probability. कंडीशनल का मतलब क्या है कि सर दो में से एक पहले हो जाती है तो दूसरे की निकालते हैं। और ये क्वेश्चन में देखो दे रखा है, आपको दे रखा है ए डाइस शोज फाइव, यहां तक सर एक इवेंट तो हो चुका, ये तो हो चुका, इसकी Probability हमारे को निकालनी है। क्या बेहतरीन है, ठीक है, सुनना बेटा ध्यान से। अब सर जिसकी Probability निकालनी है उसको ए मान लो। अच्छा आपको Probability किसकी निकालनी है, सम इज टेन और मोर, अंकों का योग दस या दस से ज्यादा हो, तो सर इसको हम इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, अंकों का योग दस होने का चांस पाँच पाँच है, छः चार है और चार छः है, है ना। अंकों का योग दस के चांस है तीन, अंकों का योग ग्यारह होने के चांस है छः कोमा पाँच और पाँच कोमा छः, और अंकों का योग बारह होने के चांसेज है छः कोमा छः। बेटा बात समझ में आई, जिसकी Probability निकालनी थी वो डायरेक्ट हम इस तरीके से निकालते, लेकिन एक इवेंट हो चुका है उसका फर्क पड़ेगा, वो कंडीशनल है। अच्छा जी, बी के बारे में सोचो जरा, बी क्या दे रखा है कि कम से कम एक पासे पर पांच होता है, कम से कम एक पासे पे मतलब पहले पे एक आ गया, दूसरे पे पांच, पहले पे एक दूसरे पे पांच, पहले पे तीन दूसरे पे पांच आ जाए, पहले पे चार दूसरे पे पांच आ जाए, पहले पे पांच दूसरे पे पांच, पहले पे आपका छह आ जाए दूसरे पे पांच, कम से कम एक पर आना चाहिए, तो ज्यादा दो पर भी हो सकता है, तो दो वाला चांस मैंने ले लिया है, इसका उल्टा कर लो, पांच कोमा एक हो सकता है, पांच कोमा दो हो सकता है, पांच कोमा तीन हो सकता है, पाँच कोमा चार हो सकता है, पाँच पाँच मैंने लिखी दिया और पाँच कोमा छः हो सकता है। बोलो सर बात क्लियर हुई। अब आपको निकालना है केवल इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन बताओ दोनों के कॉमन में कोई मिल रहा है क्या, क्योंकि कंडीशनल के अंदर इंटरसेक्शन निकाला जाता है और वो होता है sir P A intersection B upon P B. ठीक है जी, ये इंटरसेक्शन इस तरीके से निकाला जाता है। इंटरसेक्शन देखो दोनों के अंदर कि सर इंटरसेक्शन देखो एक तो पाँच पाँच ये रहा, मिल गया पाँच पाँच है, ये मिल गया सर पाँच पाँच। इसके अलावा कोई सा मिल रहा है क्या कि सर देखो एक ये मिल रहा और एक ये मिल रहा, छः पाँच देखो ये रहा, पाँच छः सर आपके पास ये रहा। इसका मतलब कितने मिले कि सर तीन मिले, जो मिलते हैं उसकी संख्या ऊपर और बी वाले की संख्या नीचे लिख दो आप। बी वाला कितना है, बी वाले में है ग्यारह, तो Probability आ जाएगी तीन बटे ग्यारह, सी ऑप्शन सही आएगा। ये एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, ठीक है, हाँ समझ लेना एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। और एनसीईआरटी के अभी थोड़े दिन बाद में आपको एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन की सीरीज लेकर आऊंगा मैं, specially for probability objective questions की। एनसीईआरटी का डायरेक्ट क्वेश्चन है सर ये। क्लियर हुआ? बिल्कुल सीधी सी बात थी, इसमें क्या था बेटा, आपको दे रखा था दो पासों को उछाला जाता है, अंकों का योग यदि कम से कम पासे पर पांच प्रकट होता है तो अंकों का योग दस या उससे ज्यादा आने की प्रायिकता ज्ञात करो। ठीक है, हाँ जो गिवन इवेंट है वो देख लिया, जिसकी Probability कैलकुलेट करनी है। ए अंकों का योग दस या दस से ज्यादा, तो दस या दस से ज्यादा का चांस पाँच पाँच, ये तो है दस का, ये है ग्यारह का, ये है बारह का, दस या दस से ज्यादा के छह चांस है, ऐसे निकाला। चलो सर आगे चलिए। A committee of three has to be chosen from a group of four men and five women. If the selection is made at random, what is the probability that exactly two members are men? अरे यार कितना सीधा सा आपको ये दे रखा है कि चार तो आदमी है, पांच औरतें हैं, चार तो आदमी है, पांच औरतें हैं, और इनमें से तीन मेंबर की कमेटी ऐसी बनानी है कि जिसके अंदर दो से दो आदमी होने चाहिए। कितनी सीधी सी बात है बेटा, चार तो आपके पास क्या है, आदमी है, चार आदमी है और पांच वुमेन है। कमेटी आपको इस तरीके से बनानी है कि तीन की कमेटी बनानी है जिसमें से दो तो आदमी होने चाहिए। तीन की कमेटी कैसे बनेगी, दो आदमियों का सिलेक्शन चार में से करना पड़ेगा, चार में से दो का सिलेक्शन कर लिया, अब कितना तीन चाहिए ना, तीन में से दो का सिलेक्शन तो कर लिया, एक महिला आएगी, महिला पांच है, पांच में से एक का सिलेक्शन कर लिया हमने, ये टोटल सिलेक्शन हो गया। टोटल सिलेक्शन क्या दोनों कंपलसरी है क्या तीन में? हाँ जी कंपलसरी है, दो आदमी भी लेने पड़ेंगे, महिला भी। कंपलसरी के केस में मल्टीप्लाई होता है। और टोटल कितने हैं, चार पांच नौ, नौ में से टोटल तीन का सिलेक्शन।
फोर सी टू की वैल्यू निकाल लो कितनी होती है छः, फाइव सी वन की वैल्यू निकाल लो सर फाइव, और नाइन सी थ्री की वैल्यू वो निकाल लेते हैं। नाइन सी थ्री का मतलब factorial nine upon factorial nine minus three factorial छः फैक्टोरियल तीन। अच्छा नाइन का मतलब होगा नौ इंटू आठ इंटू सात इंटू फैक्टोरियल छः, नीचे फैक्टोरियल छः इंटू फैक्टोरियल तीन का मतलब छः। ये तो सर इससे कटा और ये आ जाएगा तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, चार बारह सत्ताम चौरासी, एटी फोर आ जाएगा। हाँ जी एटी फोर, इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई एटी फोर, ठीक है। छः एकम छः और छः चौका चौबीस, पाँच बटे चौदह आपका राइट आंसर आएगा पहला ऑप्शन, पाँच बटे चौदह राइट आंसर आएगा आपके पास पहला। बोलो जी आया कि नहीं आया समझ में, क्लियर हुआ? प्यारा सा क्वेश्चन था। अब यार ऐसे लेवल के क्वेश्चन तो बेटा आपको आने ही चाहिए। हाँ जी ऐसे लेवल के क्वेश्चन तो आपको आने ही चाहिए। आगे चलो सर, आपको दे रखा है A B and C are three mutually exclusive and exhaustive event. Exhaustive का मतलब होता है, एक्सक्लूसिव का मतलब तो समझ में आया होगा, एक्सक्लूसिव का मतलब तीनों में कॉमन नहीं होता, और कॉमन नहीं होता तो तीनों की यूनियन की Probability तीनों के अलग अलग प्लस के बराबर। एग्जॉस्टिव का मतलब एक और छोटा सा होता है कि वो तीनों मिलकर एक सैंपल स्पेस बनाती है पूरा, और सैंपल स्पेस की Probability एक होती है। इसका मतलब ऐसी इवेंट जो एग्जॉस्टिव होती है उन सब का जो सम होता है वो वन के बराबर होता है, ठीक है। अच्छा एग्जॉस्टिव, एग्जॉस्टिव का मतलब मैंने लिखा था परिपूर्ण घटनाएं, परिपूर्ण घटनाएं, ठीक है। ये इंग्लिश में लिखा हुआ इस वजह से लग रहा होगा, लेकिन बहुत सिंपल सवाल है। पीबी बराबर है सर 1.5, पीबी बराबर, पीबी बराबर तो दे रखा है सर आपको 1.5 इंटू पीए, पीबी बराबर 1.5 इंटू पीए, और पीसी बराबर, पीसी बराबर दे रखा है सर 0.5 इंटू पीबी, ठीक है। और आपको क्या निकालना है, पीए, पीए की Probability आपको निकालनी है। बड़ा सीधा सा सवाल है बेटा, एग्जॉस्टिव लिख रखा है, इसका मतलब मैं कहूंगा कि तीनों का जो योग होगा पीए प्लस का पीबी प्लस का पीसी बराबर कितना आएगा, एक। एग्जॉस्टिव इवेंट है इस वजह से एक होगा, क्लियर। अब आपको देखो पीए की Probability निकालनी है, उसको ऐसा का ऐसा ही रहने दो। यहां से पीबी बराबर लिख दो, पीबी की 1.5 इंटू पीए प्लस पीबी की वैल्यू है 1.5 इंटू पीए और प्लस पीसी बताओ, पीसी तो ये पीबी को आप यहाँ पे टिका दो ना, पीबी को यहाँ पे टिका दो, तो ये आ जाएगा पीसी की वैल्यू क्या, 0.5 इंटू 1.5 इंटू पीए और बराबर हो जाएगा सर 1। अब कर लो भाई, बता दो अब कितना आएगा आपके पास, सोल्व करो और बताओ। अगर मैं लिखूं इसको, इसको तीन बटे दो लिख दूं क्या, इसको लिख देता हूं एक पॉइंट पाँच को तीन बटे दो, तो ये आ जाएगा ए प्लस का तीन बटे दो ए, और इसको लिख दूं एक बटा दो और इसको लिख दूं तीन बटे दो, तो तीन बटे चार हो जाएगा, है ना, तीन बटे चार इंटू ए बराबर है वन। अब बता दो ए बराबर कितना आएगा, एलसीएम लूँ मैं या चार से मल्टीप्लाई करूँ, चार चार और छः दस, दस और तीन तेरह, तेरह ए बराबर होएगा सर चार और ए बराबर होगा सर चार बटे तेरह, ए बराबर होगा चार बटे तेरह। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। वन पॉइंट फाइव कैसे हो गया, पीबी बेटा आपको दे रखा था पीबी बराबर one point five into P A, PB बराबर one point five into P A है, तो मैंने पीबी की वैल्यू यहाँ पे रख दी और पीसी बराबर, पीसी की वैल्यू दे रखी, पीसी बराबर zero point five into PB, तो मैंने ये जो पीबी की वैल्यू थी ये वाली, ये मैंने यहाँ पे पीबी की जगह रख दी, तो 0.5 इंटू ये नंबर वो पीसी की वैल्यू आ गया और सबको प्लस कर दिया। बोलो आया? चलो जी बहुत बढ़िया बात है। हाँ, इतना बेहतरीन सवाल, ये सवाल मैं लैंग्वेज में हालांकि लेकर आया था, सुबह की क्लास के अंदर मेरे को करवाना था, और जब भी इतने बड़े सवाल आते हैं वो बेज थ्योरम के होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बड़े से बड़ा सवाल बेज थ्योरम का ही आता है। आपको क्या दे रखा है, सुनना मेरे को ध्यान से सुनना। आपको ये दे रखा है सर ए बोल्ट फैक्ट्री के अंदर तीन मशीनें हैं एक्स वाई जेड। ये सवाल किसका है पता है क्या? ये एनसीईआरटी के अंदर भी है। एनसीईआरटी जिस बच्चे ने ढंग से पढ़ी हो, एनसीईआरटी का सवाल है, एज इट इज आया था, एज इट इज, शायद इसमें ये ऑप्शन ये भी चेंज नहीं है, डिजिट भी चेंज नहीं है। एनसीईआरटी का सवाल NDA 2018 के अंदर था, देख लो एनसीईआरटी की कितनी इंपॉर्टेंस है। आपको दे रखा है कि तीन मशीनें हैं X Y Z, manufacturing bolts, 25% bolt तो एक्स वाली मशीन बनाती है, वाई वाली मशीन बनाती है सर 35%, जेड वाली जो मशीन है वो 40% बनाती है। और फिर आपको दे रखा है the machine X Y Z respectively produce 2%, 4% and 5% defective bolts. मतलब <laughs> जो आपके पास खराब जो बोल्ट है, डिफेक्टिव बोल्ट है, वो प्रोड्यूस करती है। A bolt is drawn at random from the product. बेटा इस सवाल को अगर आप यहां तक पढ़ोगे तो कहानी समझ में आ गई होगी कि एक बोल्ट चुना जाता है जो कि डिफेक्टिव है और मशीन के द्वारा प्रोड्यूस करने की Probability आपको निकालनी है। सुनना किसका किसका क्वेश्चन है कि सर हमारे पास तीन मशीनें हैं, ये एक्स मशीन थी, ये वाई थी, ये जेड थी, और तीनों के अंदर एक चीज कॉमन है और ये मशीन क्या है कि सर बोल्ट प्रोड्यूस करती है। ये तीनों के अंदर कॉमन चीज क्या है, बोल्ट। और एक और चीज कॉमन है कि बोल्ट डिफेक्टिव है। बोल्ट क्या है सर, डिफेक्टिव है। तो बताओ सर बेज थ्योरम का है कि टोटल Probability थ्योरम है? आया समझ में? ये टोटल Probability थ्योरम का सवाल, ये सॉरी बेज थ्योरम का सवाल है। और इस बेज थ्योरम के क्वेश्चन के अंदर आपको पूछा है कि एक्स के मशीन द्वारा प्रोड्यूस करने की Probability, मतलब आपको इसके अंदर जो पूछा है वो ये है sir E one upon A की Probability पूछी है। तो सर इसके अंदर आपका सॉल्यूशन होगा इस तरीके से कि P E one dot P A upon E one और नीचे आपके पास तीनों का योग आ जाएगा P E one dot P A upon E one plus P E two dot P A upon E two और plus sir P E three dot P A upon E three. ठीक है जी, ये फॉर्मूला लगेगा भाई साहब बड़ा सारा। अच्छा, इसमें जब भी बड़ा क्वेश्चन आता है तो Probability गिवन होती है। देखो पी ई वन का मतलब क्या है, पी ई वन का मतलब है पहली मशीन द्वारा प्रोडक्शन। पी ई वन का मतलब है पहली मशीन द्वारा प्रोडक्शन, एक्स मशीन द्वारा, जो कि कितना है सर 25% है। तो पी ई वन की Probability मैं लिख देता हूं, आप सॉल्यूशन करेंगे इसका। पी ई वन का मतलब है सर 25%, ये जो वैल्यू है ना यहाँ पे वो है सर आपके पास पी ई वन की, और ये जो वैल्यू है वो है आपके पास पी ई टू की, और ये वाली जो वैल्यू है सर वो है आपके पास पी ई थ्री की, तीसरी मशीन द्वारा। अच्छा सर ये जो 2%, 4% और ये छह परसेंट, पाँच परसेंट वो क्या है, वो है sir P A upon E one. ये 2% है P A upon E one, P A upon E one, और ये है सर आपके पास P A upon E two, और ये है sir P A upon E three है। ठीक है, हाँ ट्वेल्थ क्लास का ही क्वेश्चन है, सीबीएसई के अंदर आया था, बिल्कुल समझ गए। तो बेटा ये सारी वैल्यू आपको इसमें रखनी है पहले। और ये जो परसेंटेज है ना, परसेंटेज जैसे 25% है, 25 से जब आप Probability, परसेंटेज से Probability कैलकुलेट करोगे, 100 का डिवाइड कर दो, 100 का डिवाइड कर दो, तो वैसे आंसर आएगा बेटा 25 को, ये है पी ई वन, ये है P A upon E one, multiply करोगे 25 दूना कितना आएगा 50। नीचे, नीचे सर एक तो इन दोनों का प्रोडक्ट आएगा, एक आएगा 35 को 4 से मल्टीप्लाई करोगे 140 आ जाएगा, और एक इस 40 को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो सर 200 आ जाएगा। डायरेक्ट आंसर आ जाएगा 50 बटे एक जीरो काट देता हूं, है ना, तो ऊपर तो बचा 5, 14 और 5 कितना हुआ 19, 19 और 20 कितना हुआ 39 हो गया शायद, है ना। पाँच बटे उनचालीस आपका राइट आंसर आएगा, पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर है। ठीक है, ए आंसर। ठीक है, आगे चलिए sir. 8 coins are tossed simultaneously, simultaneously का मतलब है एक साथ, 8 सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं। The probability of getting at least 6 heads, कम से कम 6 बार हेड आने की Probability निकालनी है। अरे सर एक कॉइन को 8 बार टॉस किया है, बड़ा जबरा सवाल है। एक कॉइन को 8 बार टॉस किया है तो सर ऐसे सवाल, इतने बड़े सवाल थोड़ी ना आते हैं, हैं? एक कॉइन को 8 बार अगर टॉस किया है तो बेटा समझो बेटा बात को, एक कॉइन को 8 बार टॉस किया है किसका है? बर्नौली थ्योरम का सवाल है। इसका मतलब n बराबर बोलो कितना होगा? आठ। और p मतलब क्या है? सक्सेस, और सक्सेस है हेड आना, हेड प्रकट होना, हेड की Probability वन बाई टू और q बराबर एक में से इसको माइनस करोगे वन बाई टू, एटलीस्ट छह, कम से कम छह। अब भाई कम से कम छह का मतलब कितना है कि x बराबर सर छह भी हो सकता है, x बराबर सर सात भी हो सकता है और x बराबर क्या हो सकता है? आठ भी हो सकता है। इन सब की Probability का योग हमारे को करना है। अब कर लो, x बराबर छह, फॉर्मूला कौन सा लगेगा? वही एन सी एक्स पी की पावर एक्स क्यू की पावर एन माइनस एक्स, ठीक है। x बराबर छः, x बराबर छः तो ये हो जाएगा eight C six one upon two की पावर सिक्स और वन अपॉन टू की पावर टू आ जाएगा, प्लस दूसरा वाला आ जाएगा आपके पास eight C seven one upon two की पावर सेवन और वन अपॉन टू की पावर वन। अगला आपके पास आ जाएगा sir eight C eight one upon two की पावर एट और दूसरे वन बाई टू की पावर जीरो। इसका मतलब देखो वन बाई टू की पावर सब के अंदर एट, छः और दो आठ, सात और एक आठ और उसमें आठ, इसका मतलब एक बटा दो की पावर आठ तो सबके अंदर है। एट सी सिक्स की वैल्यू बता दो, एट सी सिक्स की वैल्यू होती है अट्ठाईस, अट्ठाईस प्लस एट सी सेवन की जो वैल्यू होती है वो होती है एट और एट सी एट की वैल्यू होती है वन। कैलकुलेट कर लेना ऐसे, एट सी सिक्स है फैक्टोरियल आठ, नीचे आठ में से छः गया तो फैक्टोरियल दो और ये फैक्टोरियल छः, तो फैक्टोरियल आठ बटे फैक्टोरियल दो और फैक्टोरियल छः, फैक्टोरियल आठ को लिखोगे आठ इंटू सात इंटू फैक्टोरियल छः, इससे कटा आठ टू सात छप्पन बटे दो अट्ठाईस आ गया। तो अब आप देख लो क्या आएगा कि सर आठ और एक नौ, इसको जोड़ोगे तो कितना आएगा सैंतीस, सैंतीस बटे दो सौ छप्पन, सैंतीस बटे दो सौ छप्पन आपका राइट आंसर जो कि है सी ऑप्शन में। इसमें माइनस नहीं करेंगे अपन, माइनस करेंगे तो और भी बड़ा सवाल हो जाएगा, माइनस करोगे तो और भी बड़ा सवाल हो जाएगा। क्लियर है? चलो जी आगे चलता हूं मैं, अगले सवाल की तरफ चलते हैं सर। अगला सवाल, थ्री ग्रुप्स ऑफ चिल्ड्रन, ये भी एनसीईआरटी का है। भाई साहब Probability एनसीईआरटी दोनों का तो जन्म जन्म का साथ है, ये समझ जाना। एनसीईआरटी से बिना Probability करें एग्जाम में मत चले जाना। अगर जो Probability के सात आठ क्वेश्चन अगर आप सही करना चाहते हो अभी से एनसीईआरटी स्टार्ट कर दो, एनसीईआरटी को करना ही है, ठीक है। इलेवंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी उसको वहां से प्रैक्टिस कर लीजिए। Three groups of childrens contain three girls one boy. पहला ग्रुप है, ये पहला ग्रुप है और पहले ग्रुप के अंदर तीन तो लड़कियां हैं, तीन तो लड़कियां हैं, एक लड़का है। दूसरा जो ग्रुप है उसके अंदर सर एक तो क्या है, दो तो लड़कियाँ हैं, दो तो लड़कियाँ हैं और दो लड़के हैं। और तीसरा जो ग्रुप है, तीसरा जो ग्रुप है उसके अंदर एक तो लड़की है और तीन लड़के हैं, ठीक है। आपको क्या दे रखा है, one child is selected at random from each group, the probability at the three selected consist one girl. मतलब हर ग्रुप में से आपको सिलेक्शन इस तरीके से करना है कि एक तो लड़की होनी चाहिए और दो लड़के होने चाहिए, एक लड़की दो लड़के। जैसे मैं कहूँ मुझे पहले ग्रुप से सिलेक्शन करना है, एक तो लड़की चाहिए दो लड़के चाहिए, क्या है, the probability that the three selected consist of, भाई साहब पहले में तो लोचा हो गया, the probability that the three selected consist of one girl and two boys, तो दूसरे में तो दो लड़के है ही नहीं, तो वो तो पॉसिबल ही नहीं है। तो शायद कहीं ना कहीं तो सर मिस्टेक है सवाल में। हाँ जी, कैलकुलेशन करना सिखा दो। हम्म, शायद कुछ ना कुछ तो लोचा है, क्योंकि देखो जरा कि एक तो लड़की है और दो लड़के हैं। हाँ जी, एक लड़की और दो लड़के, तो पहले वाले ग्रुप में सस्पेंस है, पहला जो ग्रुप है जिसमें तीन लड़कियाँ और एक लड़का है, सस्पेंस इस पे है कि इसके अंदर तो भाई दो लड़के है ही नहीं, तो सिलेक्शन कैसे करोगे आप? हर ग्रुप में से इंडिविजुअल लेना पड़ेगा अपने को, इस ग्रुप में से अलग, इसमें से अलग, इसमें से अलग, तो इसका मतलब पहले में तो गुरुजी आएगा ही नहीं। ठीक है, क्लियर है क्या? अरे बात समझ में आ गई? ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा लोचा है सवाल के अंदर, शायद I think लोचा है। अगर लोचा हुआ तो देख लेंगे इसको, है ना, कल की जो क्लास है उसमें देखेंगे। ठीक है, चलो जी, टू बॉयज होने चाहिए थे, टू बॉयज मतलब एक लड़की दो लड़के, अगर दो लड़कियाँ और एक लड़का होता तो सेट बैठ जाता सवाल, लेकिन वो तीसरे के अंदर लोचा है, है ना, कुछ ना कुछ तो लोचा है, शायद मुझे लग रहा है लोचा है, क्योंकि ऐसा सवाल कभी आता नहीं है, क्योंकि एक ग्रुप में से तीन लड़कियाँ और एक लड़का, तो इसमें से दो लड़के सिलेक्शन जैसा क्वेश्चन आता नहीं है। ठीक है, चलो जी, एक और क्वेश्चन, एक और क्लास रखी जाए, चलो देखते हैं। In a binomial distribution, the mean is two upon three and the variance is five by nine. What is the probability that x बराबर 2? X बराबर दो होने की Probability आपको बतानी है, क्या होगी। NDA 2017 का सवाल, बड़ा सीधा सा सवाल है। रोंग आया था पेपर में, देखो ऐसा नहीं बोल सकता मैं कि पेपर में रोंग आया था, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस होते हैं वो बुक में लिखे हुए क्वेश्चन होते हैं, तो I think क्या पता मेरी जो सोच है वो नहीं मिल पा रही है क्वेश्चन से, या फिर क्या है, है ना।
तीन में से दो बॉय होने चाहिए थे, तीन में से एक गर्ल एक बॉय हो तो चलता है शायद, है ना। चलो कोई नहीं, देखेंगे। मीन आपको बता रखा है सर दो बटा तीन। मीन मतलब मीन क्या होता है? मीन होता है एन पी, सही है क्या? मीन क्या होता है? एन इंटू पी बराबर कितना है? दो बटा तीन। और वेरियांस क्या होता है? वेरियांस होता है सर एन पी क्यू बराबर कितना है sir? Five by nine. What is the probability? आपको x बराबर टू की Probability निकालनी है, तो आप क्या करो सर, एन पी क्यू के अंदर एन पी क्यू ये जो नीचे वाला है इसमें ऊपर वाले का डिवाइड कर दो। इसका मतलब सर एन पी क्यू के अंदर जब आप एन पी का डिवाइड करोगे पाँच बटे नौ में जब आप डिवाइड करोगे दो बटे तीन का, ये आएगा तीन। आप जब इसको मल्टीप्लाई करोगे पाँच बटे छः आ जाएगा। इसका मतलब सर ये आया क्यू बराबर तो आया पाँच बटे छः। अच्छा P बराबर कितना आया? P बराबर आएगा सर एक बटे छः, P बराबर एक बटे छः, Q बराबर आया आपके पास सर पाँच बटे छः। अब P का वैल्यू जब आप एक बटे छः यहाँ पे रखोगे तो मतलब n इंटू एक बटा छः बराबर होगा सर दो बटे तीन, छः को क्रॉस मल्टीप्लाई किया इससे कैंसिल हुआ, इसका मतलब n बराबर आया चार। N आ गया, P आ गया, Q आ गया, x बराबर दो की Probability निकालनी है और x बराबर दो की Probability होगी sir n c x, p की पावर x, q की power n minus x. N बराबर कितना है चार, फोर सी टू, p बराबर कितना है एक बटा छः, एक बटा छः की पावर तो हो जाएगी दो और q कितना है सर पाँच बटे छः, पाँच बटे छः की पावर हो जाएगी दो। और फोर सी टू की वैल्यू होती है सर सिक्स, एक बटा छः की पावर ऐसा लिख दूं और इंटू पच्चीस बटा छत्तीस, ये इससे कटेगा छः बार, पच्चीस बटे दो सौ सोलह राइट आंसर, पच्चीस बटे दो सौ सोलह right answer C option. Calculation है, थोड़ी सी कैलकुलेशन है, बस थोड़ी सी कैलकुलेशन है, क्लियर है? मतलब यार कैसे कैसे तुम वादे करते हो अपने घर वालों से, ओ NDA की तैयारी कर रहा है बेटा, है जहां पे भी हो वहां पे आपके घर वाले क्या सोच रहे हैं, NDA की तैयारी कर रहा है बेटा, बापू को पता ही नहीं है। गुरुजी जब थोड़ा सा प्रीवियस ईयर का भी, भाई साहब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन तो मैं क्या करूँ, हार्ड आ गया तो <laughs> समझ रहे हो कॉन्सेप्ट से, क्योंकि ये क्वेश्चन इंग्लिश में लिखे हुए हैं तो आपको लग रहे हैं, अदरवाइज क्वेश्चन मतलब बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। प्रत्येक ग्रुप में से एक ही निकालना है। I think मैं बोल रहा हूं ना बेटा, हो सकता है क्वेश्चन में कहीं ना कहीं लोचा हो, मेरी सोच नहीं मिल रही है या फिर क्या कोई गोचा है।
हाँ जी, question number 18, the probability that a ship safely reaches a port is one by three. आपको दे रखा है कि एक जो <laughs> हम्म अगर एक जो जहाज है वो एक बंदरगाह तक सुरक्षित पहुंचे उसकी प्रायिकता दे रखी है सर एक बटा तीन। The probability that out of five, ये एन का वैल्यू है कि पांच जहाजों में से कम से कम चार जहाज सेफली पहुंचते हैं, मतलब सुरक्षित पहुंच जाएं, उसकी Probability बताओ कितनी होगी। सुनना बेटा ध्यान से सुनना। आपको ऐसा दे रखा है कि एक जो जहाज है वो बंदरगाह तक सुरक्षित पहुंचे उसकी प्रायिकता है एक बटा तीन। तो आप ये बताओ कि पांच जहाजों में से कम से कम चार जहाज सुरक्षित पहुंच जाएं, बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन का ही सवाल है और ये भी एनसीईआरटी का ही है। मैं आपको लिखूं कि सर एन बराबर तो है आपका फाइव और पी बराबर है कि जहाज सुरक्षित पहुंच जाएं उसकी Probability है एक बटा तीन, तो क्यू बराबर होगा वन माइनस पी मतलब दो बटा तीन, और चार जहाज कम से कम चार जहाज पहुंच जाएं तो इसका मतलब x की वैल्यू चार या चार से ज्यादा होगी, और चार या चार से ज्यादा का मतलब क्या है कि सर या तो चार हो और या फिर क्या हो सर पांच हो। ठीक है जी, चार या पांच दोनों को प्लस करना पड़ेगा। तो चार के केस में तो क्या होगा कि सर फाइव सी फोर, पहला वन बाई थ्री की पावर तो आ जाएगी फोर और दूसरा जो है टू बाई थ्री उसकी पावर आ जाएगी वन। ये तो है चार जहाज सुरक्षित पहुंचे, और पांच जहाज जब सुरक्षित पहुंचते हैं तो फाइव सी फाइव और वन बाई थ्री की पावर तो आ जाएगा फाइव और दूसरे की पावर जीरो, ठीक है ना, ऐसा आपके पास आ जाएगा। तो आप देख लो फाइव सी फोर की वैल्यू कैलकुलेट करोगे पाँच और एक बटा तीन की पावर चार है, मतलब ऊपर तो रहेगा सर दो, नीचे आएगा तीन की पावर पाँच। यहाँ पर फाइव सी फाइव की वैल्यू वन, एक बटा प्लस एक बटे तीन की पावर पाँच, तो सर ये आ जाएगा आपके पास ऊपर ग्यारह, नीचे तीन की पावर पाँच, तीन की पावर पाँच होता है दो सौ तैंतालीस, राइट आंसर सी ऑप्शन। ये अट्ठारह नंबर का सवाल हो गया, ग्यारह बटे, ठीक है। एनसीएक्स को सोल्व करना सिखा दो बेटा, एनसीएक्स को सोल्व करना नहीं आया तो फिर बढ़ गई बैंड, मैंने बता दिया है पहले भी, है ना। और दो क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए देता हूं मैं। एक सवाल ये रहा सर आपके होमवर्क का, ठीक है जी, होमवर्क का क्वेश्चन है और जवाब दीजिएगा ईमानदारी से, अगर तैयारी कर ही रहे हो, वास्तव में तैयारी कर रहे हो, Probability से डरना नहीं है, है ना। और जब थोड़े दिन की बात है नहीं डरोगे तो फिर आप डराओगे किसी को। ये है होमवर्क का पहला क्वेश्चन और ये है सर आपके पास होमवर्क का दूसरा क्वेश्चन। दो क्वेश्चन होमवर्क के हैं आपके लिए, ठीक है, जवाब आना चाहिए प्रत्येक बच्चे का। चलो जी, आज की क्लास को हम यहीं एंड करेंगे। हो सकता है और जो क्लासें हैं जैसे और मैराथन वगैरह आएगी उसमें मैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन और इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है। All the best, love you guys. मिलता हूं आपसे अगली क्लास में। कल सुबह ट्रिग्नोमेट्री स्टार्ट कर रहे हैं हम, तो तैयार रहिएगा।